सबसे पहले हमारी चर्चा होगी अंडमान और निकोबार द्वीप समूह पे। ध्यान से बोर्ड पे ध्यान दीजिएगा। यहाँ पे अगर मैं बात करूं, ये ऊपर का जो हिस्सा है इसे हम सब बोलते हैं उत्तरी अंडमान। ऊपर का जो हिस्सा है यह है उत्तरी अंडमान। कौन सा अंडमान है ये? उत्तरी अंडमान। ठीक, उसके बाद मैं बात करूं, ये हिस्सा ठीक ये मध्य अंडमान है। हिस्सा कौन सा अंडमान है? मध्य अंडमान। मध्य अंडमान के बाद बात करूं, ये हिस्सा दक्षिण अंडमान है। कौन सा अंडमान? दक्षिण अंडमान। और उसके पास आप देख रहे होंगे यहां पे ये लिटिल अंडमान है। कौन सा अंडमान? लिटिल अंडमान। और इन दोनों के बीच आप देख पा रहे होंगे बहुत अधिक गैप भी है। ठीक, ये जो बहुत अधिक आपको गैप नजर आ रहा है ये कोई गैप नहीं, इसे हम चैनल बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको हम? ये चैनल है। ये हमारा दक्षिण अंडमान, मैंने आपको अभी तुरंत बताया कि ये कौन सा अंडमान है, दक्षिण अंडमान। यहां पे देखिए लिखा हुआ है कौन सा अंडमान, एक मध्य अंडमान, और ये कौन सा। तो अब बताइए इनमें से क्षेत्रफल के दृष्टिकोण से एक दो तीन चार, चारों में सबसे बड़ा कौन? बहुत अच्छा, पूछे क्षेत्रफल से बड़ा सबसे अंडमान कौन? कौन सा अंडमान? मध्य अंडमान। और यहां पे मध्य अंडमान के बाद नीचे आएंगे तो दक्षिण अंडमान है। आप अच्छे तरीके से देख पा रहे होंगे कि दक्षिण अंडमान और ये कौन सा अंडमान? लिटिल अंडमान। दक्षिण अंडमान और लिटिल अंडमान के बीच एक पास है जिसे हम क्या बोलते हैं? डंकन पास। बहुत बार प्रतियोगी परीक्षा में पूछा गया है कि डंकन पास किन दो अंडमान के बीच में है, तो किन दो अंडमान? दक्षिण अंडमान और लिटिल अंडमान के बीच कौन सा पास? डंकन पास। ठीक, वहीं आप अगर मैप को और देख पा रहे होंगे तो यहां पे देख के लिखा हुआ है कार निकोबार। क्या यहां पे? कार निकोबार। कार निकोबार के बाद अगर बात करें, यहां देखिए लिखा हुआ निकोबार आइलैंड लिखा हुआ। ये जो पूरा ये आपको समूह नजर आ रहा है, ये ये जो पूरा इतना जो समूह है इसे हम बोलते हैं मध्य निकोबार। क्या बोलते हैं इसको हम? मध्य निकोबार। और यहां पे आप देख पा रहे होंगे ये ग्रेट निकोबार है, क्या हुआ है? और ग्रेट निकोबार से ऊपर देखिए लिटिल निकोबार है। कौन सा निकोबार? अगर हम इसे थोड़ा और जूम कर ले तो और अच्छा रहेगा हमारे लिए। ठीक, देख पा रहे होंगे आप सब। ठीक, यहाँ पे कार निकोबार, कार निकोबार के बाद मध्य निकोबार। मध्य निकोबार के बाद लिटिल निकोबार और लिटिल निकोबार के ग्रेट निकोबार, और इसी ग्रेट निकोबार से कुछ दूरी पे, इसी ग्रेट निकोबार से कुछ दूरी पे एक द्वीप है सुमात्रा। कौन सा द्वीप? सुमात्रा, आपको पता होगा। और सुमात्रा पे किस देश का अधिकार है? इंडोनेशिया का अधिकार है। और यहां से छह डिग्री अक्षांश गई है। कितना डिग्री? तो हमारे प्रतियोगी परीक्षाओं में पूछता है छह डिग्री अक्षांश किन दो देशों के बीच, तो इस पे अधिकार किसका हो गया? भारत और इंडोनेशिया के बीच। और द्वीप में बोले तो सुमात्रा और ग्रेट निकोबार। अगर मैं और बात करूं ग्रेट निकोबार के बारे में, तो इसी ग्रेट निकोबार का जो सबसे दक्षिणतम पॉइंट है, इसी को मैं बोलता हूं इंदिरा पॉइंट। पिछले क्लासेज में करा दिया हूं मैं इंदिरा पॉइंट, और इसी इंदिरा पॉइंट को हम बोलते हैं पिंग मिलियन पॉइंट। कौन सा पॉइंट? पिंग मिलियन। इसी को बोलते हैं परासन पॉइंट। कौन सा पॉइंट? इसी को बोलते हैं ला ही चिंग, बताए थे, इसी का नाम है ला ही चिंग। ठीक, ला ही चिंग पॉइंट। ये सभी के सभी पॉइंट क्यों है? इंदिरा। और इंदिरा पॉइंट में ही भारत का सबसे दक्षिणतम पंचायत है। उस पंचायत का नाम, ठीक, बहुत अच्छा, लक्ष्मण नगर पंचायत। लक्ष्मण नगर पंचायत। आपके पास कंटेंट का गोला बारूद टाइप का होना चाहिए, एक बार मिलल तो कहानी खत्म। ठीक, इस पूरे अंडमान निकोबार द्वीप समूह पर आज तक चार ही प्रधानमंत्री आए हैं। कितने? ये पूरा अंडमान निकोबार द्वीप समूह पर आज तक चार प्रधानमंत्री आए हैं। ठीक, मोस्ट इंपॉर्टेंट राजीव राजीव गांधी, राजीव गांधी के बाद श्रीमती इंदिरा गांधी, और वही ठीक जो सबसे कम बोला लेकिन नाम सबसे अधिक था, मनमोहन। ये वो प्रधानमंत्री हैं, पिछले क्लास में मैंने बताया था कि सियाचिन ग्लेशियर में पहुंच चुके थे। ठीक, मनमोहन सिंह। और उसके बाद पहुंचा छप्पन इंच का सीना। ठीक, यही दिखा के है जीना। ठीक, देखिए नरेंद्र दामोदर दास मोदी, कौन पहुंचे? मोदी जी। ठीक, कितने? चार।